आज हम बात करेंगे कि वेरिकोसील एम्बोलाइजेशन ये non surgical treatment varicocele therapy के लिए किन पेशेंट्स के लिए आइडियल है और किन पेशेंट्स के लिए शायद उतना इफेक्टिव ना हो या हर हाथों में उतना रिजल्ट होमोजेनस ना हो और बेटर है आपको surgery के लिए भेजना चाहिए। देखो दोस्तों, हमारे चैनल पे वेरिकोसील वीडियोस के बाद हमने इतनी बातें की, क्या वो नेचुरल चेंजेस या लाइफस्टाइल चेंजेस है जो करने चाहिए जिससे वेरिकोसील रिग्रेस हो जाए या एटलीस्ट प्रोग्रेस ना हो। हमने योगिक एक्सरसाइजेज शेयर की जिससे बहुत लाभ होता है। बहुत पेशेंट्स के हमें फीडबैक मिले कि इससे उन्हें बहुत फ़ायदा हुआ एक से एक हफ्ते से एक महीना करने पे भी। हमने वेरिकोसील एम्बोलाइजेशन ये नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट के बारे में बात की, कैसे आज एक पतली सी सुई से जाकर एक वायर ले जाके एंजियोग्राफी में देखते हुए आपको surgery करके गाट ये वेन्स को बांधने की ज़रूरत नहीं, आप अंदर से वायर ले जाके अंदर से कॉइल और ग्लू डालकर गोंद डालकर ये वेन्स को बंद कर सकते हो। फाइनली हमने ये एम्बोलाइजेशन का लाइव डेमो भी दिखा दिया। लेकिन आज भी बहुत कन्फ्यूजन है वेरिकोसील को लेके, आज भी क्योंकि यंगस्टर्स में हो रहा है, क्योंकि सर्जन्स उन्हें कहते हैं एम्बोलाइजेशन एक रिसर्च बेस्ड ट्रीटमेंट है, इसका कोई फ़ायदा नहीं है। आज भी रिकरेंस रेट्स का बहुत डर है कि दोबारा तो नहीं हो जाएगा, इसलिए बहुत यंगस्टर्स बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज हैं। ये कन्फ्यूजन क्लियर करने के लिए लिटरेचर के बेसिस पे मैं आपसे आज शेयर करूंगा कि ये किन पेशेंट्स के लिए आंख बंद करके आइडियली यूज़ किया जा सकता है। सबसे पहले, अगर किसी को लेफ्ट वेरिकोसील है, लेफ्ट साइड पे वेरिकोसील है, जो ऑलमोस्ट 80% केसेस में आता है, 80% केसेस में, और उनको मेन प्रॉब्लम है वेरिकोसील से पेन, दर्द बहुत रहता है और कोई प्रॉब्लम नहीं है, सीमेन नॉर्मल है, टेस्टोस्टेरोन नॉर्मल है, साइज टेस्टिस का साइज नॉर्मल है, तब embolization फर्स्ट चॉइस ट्रीटमेंट हो सकता है, क्योंकि स्टडीज़ बताती है कि रिकरेंस रेट्स 2% जितने या उससे भी कम हो सकते हैं and success rates pain resolution even 3 से 5 साल बाद अगर आप देखो तो 89 टू 90% केसेस से ज़्यादा में मिलता है, which is matching और even better than surgical result in many cases. In fact बहुत स्टडीज़ में 100% तक ये रिजल्ट मिला है। सो, इसलिए अगर पेन है और लेफ्ट वेरिकोसील है तो मैं कहूँगा आइडियल ट्रीटमेंट है, आंख बंद करके आप एम्बोलाइजेशन करा सकते हो। Of course interventional skill set matter करता है, लेकिन हाँ सही हाथों में बहुत अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। सेकेंड, अगर पेशेंट को surgery कराई करा चुके हो, वेरिकोसील surgery करा चुके हो और उसके बाद रिकरेंस हुआ है, दोबारा वेरिकोसील आ गया, तो काफ़ी स्टडीज़ में ये पता किया गया रेट्रोग्रेड वीनोग्राफी द्वारा कि ये इसलिए होता है कि जो अंदर वेन्स है वो सिंगल नहीं है, वो डुप्लीकेटेड थी, उसमें वेरिएशंस था। जैसे ऋतिक रोशन या कोई फेमस सेलिब्रिटी की 6 उंगलियां है, वैसे अंदर जो बॉडी के वेन्स भी है, ज़रूरी नहीं है हर इंसान में एक ही हो, किसी में 2 किसी में 4 हो सकती है, और ये वेन्स अलग अलग डायरेक्शन से भी जा सकती है, कभी टेस्टिस के पीछे से, कभी कहीं ऑल्टर्ड एनाटॉमी से। कई बार सर्जन जब छोटा सा माइक्रो surgery करेंगे, हो सकता है उनको ये वेरिएशंस ना दिख पाए और वो केवल जो मेन when है उसे बांध दे, जो सेकंड डुप्लीकेटेड when है उससे फिर भी वेरिकोसील भरता रहे। ऐसे में वेरिकोसील एम्बोलाइजेशन बहुत लाभदायक है, क्योंकि इसमें हम फर्स्ट स्टेप जो करते हैं उसे कहते हैं एंजियोग्राफी या वीनोग्राफी, क्योंकि वेन्स की एंजियोग्राफी कर रहे हैं।
डाई डाल के देखते हैं ऊपर से कि कहाँ से ब्लड फ्लो उल्टा जा रहा है और वेरिकोसील को दोबारा भर रहा है। एंड ये इतना एडवांटेजेस है कि जो सबसे बड़ी स्टडीज़ हुई है जिसमें कुछ ही महीनों के स्पैन में तैंतीस पेशेंट, पचास पेशेंट बताए जिनमें surgery फेल हुई और embolization किया गया, रिजल्ट हंड्रेड परसेंट है success. Technical success was achieved in all hundred percent patient. सब सौ प्रतिशत पेशेंट्स को कंप्लीट फ़ायदा हुआ, पूरी तरह वेन को बंद कर पाए वो जो मिस हुई थी surgery में बांधने से। सो, इसलिए second ideal patient for embolization is अगर आपको surgery के बाद रिकरेंस हो गया है तो डेफिनेटली ये नंबर वन चॉइस हो सकता है। Third of course let's say आपको स्कार नहीं चाहिए surgery का, क्योंकि अगर surgery द्वारा एक स्कार आ जाता है, एक निशान आ जाता है, तो आपके कोई एग्ज़ाम, फिजिकल एग्ज़ाम में आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, आपको फ़ॉरेन जाना है या आर्म्ड फोर्सेस में जाना है, तो फिर डेफिनेटली embolization कर सकते हैं, क्योंकि embolization का कोई स्कार नहीं आता, चाहे हम नेक से करें चाहे थाई से करें।
मैं क्या करूं फिर, जॉब छोड़ दूं?
सो, इसलिए ऐसे कैंडिडेट्स के लिए डेफिनेटली मैं कहूँगा maybe embolization is the ideal approach. आपका वेरिकोसील भी cure हो जाएगा, आपको ज़िंदगी भर ट्रेनिंग में कोई दिक्कत नहीं आएगी एंड आप अपना एग्ज़ाम भी पास कर पाओगे, रिजेक्शन नहीं होगा। And fourth and ideal candidate is कि अगर आपको surgery में एनेस्थीसिया फिटनेस में रिस्क बताया गया है, क्योंकि आपको अस्थमा है या आपको कोई छोटा सा हार्ट इशू है, एनेस्थीसिया देने में दिक्कत आ सकती है, तो डेफिनेटली कोई ज़रूरत नहीं एनेस्थीसिया की, embolization लोकल एनेस्थीसिया में किया जा सकता है। ये तो हमने डिस्कस किया कौन है वो आइडियल पेशेंट्स जिनके लिए embolization फर्स्ट लाइन आप सोच सकते हो, आपको सोचने की भी ज़रूरत नहीं surgery की। What about those patients, उन पेशेंट्स का क्या जिसके लिए embolization फर्स्ट लाइन नहीं है, स्पेशली होमोजेनस रिजल्ट्स नहीं है हर जगह। पहला बाइलैटरल वेरिकोसील, ये कई स्टडीज़ में आया है कि राइट साइडेड वेरिकोसील है या दोनों साइड है तो राइट साइड में फेलियर चांसेस हाई होते हैं। ठीक से राइट साइड की वेन को कैनुलेट करना, अंदर जाकर बंद करना, ये बहुत कम डॉक्टर्स होमोजेनसली अचीव कर पाते हैं। अगेन ये एक रिलेटिव कॉन्ट्राइंडिकेशन है। टू बी ऑनेस्ट, जब मेरे पास पेशेंट्स यही कहकर आते हैं कि सर हमने गूगल पे पढ़ा, हमने डॉक्टर्स से बात की, इंटरवेंशन रेडियोलॉजिस्ट से, वो कह रहे हैं कि आपको दोनों साइड है, राइट साइड भी है, इसलिए मैं नहीं करना चाहता, तो मैं सिंपल चीज़ कहता हूँ कि मेरे पिछले पच्चीस केसेस में मैं एक भी केस में फेल नहीं हुआ हूँ।
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
हमने एक पर्टिकुलर स्किल सेट, एक लर्निंग कर्व, एक हार्डवेयर एल्गोरिदम सेट किया है, जिसके बाद हमें आज तक कोई प्रॉब्लम नहीं आई राइट साइड वेन को हुक करने में या उसमें माइक्रोकैथेटर ले जाके कॉइल्स और ग्लू डालने में। मेरे लिए एक राइट वेरिकोसील वैसा ही है जैसे लेफ्ट वेरिकोसील। सो सही हाथों में जब ये ट्रेनिंग हो, जब ये लर्निंग कर्व हो जाए, ये एल्गोरिदम हार्डवेयर समझ जाए, तो मुझे नहीं लगता राइट साइड में कोई भी दिक्कत आनी चाहिए वेरिकोसील embolization के लिए। तो और क्या केस है जिसमें फर्स्ट लाइन नहीं ऑफर करना चाहिए? तो कुछ स्टडीज़ कहती है कि प्राइमरी infertility यदि है, पेशेंट का टेस्टोस्टेरोन कम है, एफ एस एच एबनॉर्मल है, सीमेन एबनॉर्मल है, इनहिबिन बी लेवल्स एबनॉर्मल है, तब आपको पेशेंट को बच्चा नहीं हो पा रहा है, तब आपको वेरिकोसील embolization शायद फर्स्ट लाइन ना ऑफर करनी चाहिए, surgery करनी चाहिए।
मैं काम पे जा रहा हूँ माँ।
अगेन ये एक जनरल गाइडलाइन है, मैं इस पर डिफ़र करूँगा। हमने प्राइमरी infertility के लिए जितने पेशेंट्स में ये किया है, बहुत सिग्निफिकेंट नंबर ऑफ पेशेंट्स को बाद में बालक हो पाया है। सीमेन पैरामीटर्स इंप्रूव हो गए हैं, वेरिकोसील cure हो चुका है, ब्लड पैरामीटर्स इंप्रूव है और वो फादर भी बन सके। कई पेशेंट्स का हमें thank you notes, greeting cards आए, बच्चे की फ़ोटो शेयर की कि कैसे वो बच्चा बड़ा होता जा रहा है और वो बहुत ग्रेटफुल है कि जो सात साल से बारह साल तक वो नहीं कर पा रहे थे, embolization के बारह हफ्ते बाद उन्हें बच्चा हो गया। सो, इसलिए पर्सनल एक्सपीरियंस एंड काफ़ी स्टडीज़ अब सामने आ रही है जो बताती है नहीं, embolization के बाद भी सारे पैरामीटर्स इंप्रूव होते हैं और बच्चा करने की क्षमता दोबारा आ सकती है। ऑफकोर्स हर केस में नहीं, क्योंकि वेरिकोसील और fertility में लिंक पूरी तरह एस्टेब्लिश नहीं है। कई पेशेंट्स में surgery या embolization द्वारा वेरिकोसील पूरी तरह ठीक होने के बाद भी बच्चा नहीं हो पाता है, क्योंकि उसमें बहुत सारे और फैक्टर्स भी है, कंपैटिबिलिटी फैक्टर्स भी है सीमेन और मैटरनल टिश्यू के, और ऐसे कई सारे रीजंस हैं। तो इसलिए वो डेफिनेटली रहेगा। बट हाँ, सिर्फ लैक ऑफ लिटरेचर की वजह से क्या मैं एक इनफर्टाइल कपल को ये नहीं ऑफर करूँगा? सॉरी, मैं ऑफर करूँगा। लेट्स से फेल हो जाए, नहीं हो पाए तो surgery तो फिर भी करा ही सकता है ना। बांध तो जाके वही वेन्स जो एनीवेज हंड्रेड परसेंट cure हो चुकी है, क्या बच्चा हो जाएगा? ज़रूरी नहीं है। क्या surgery के बाद हर किसी को बच्चा होता है? नहीं माय फ्रेंड्स, नहीं होता है, क्योंकि जैसा मैंने बताया जो लिंक है वो बहुत सूक्ष्म है, और भी रीजंस हो सकते हैं infertility के।
बात तो सही है।
आई बटन में डिटेल्ड वीडियो दे रहे हैं, आप जाके वो देखिए, link between varicocele embolization या वेरिकोसील एंड infertility. सो ये कुछ केसेस है जिसमें शायद varicocele as a first line हर सेंटर ना ऑफर कर पाए, एक रिलेटिव कॉन्ट्राइंडिकेशन की तरह है, यदि वेरिकोसील दोनों साइड है या राइट साइड है, या फिर पेशेंट को प्राइमरी infertility है, पहली बार ही बच्चा नहीं हो पा रहा है। बट अगेन जैसा मैंने कहा, सही स्किल सेट, सही लर्निंग कर्व, हार्डवेयर नॉलेज और एक सेट एल्गोरिदम के बाद मेरे पास अगर पेशेंट आता है, मैं हिचकिचाऊंगा नहीं इन पेशेंट्स को फर्स्ट लाइन ये ऑफर करने के लिए, मैं चाहूँगा कि मैं इनको ऑफर करूँ। ऐसे केस में जिसमें embolization फेल हुआ है, इसमें क्या क्या इसमें surgery फर्स्ट लाइन है? इसमें भी मैं दोबारा वेनोग्राफी करके डाई डाल के देखना चाहूँगा कि क्यों फेल हुआ। हाँ, अगर उसमें कोई रीज़न नहीं दिख रहा है और फिर भी फेल हुआ है, तब शायद मैं कहूँ कि ठीक है, आप surgery के लिए जाओ। जैसे surgery के बाद फर्स्ट लाइन embolization है, वैसे वेनोग्राफी के बेसिस पे डिसाइड करेंगे कि दोबारा embolization सोचना चाहिए या surgery. बट अदरवाइज़ मेरे हिसाब से 96 टू 98 परसेंट पेशेंट्स में क्लिनिकल सक्सेस आ सकता है बिना रिकरेंस के, अगर सही हाथों में वेरिकोसील embolization किया जाए। कई एडवांटेजेस हैं surgery के ऊपर। क्यों हम ये बातें कर रहे हैं? क्योंकि हम शेयर करना चाहते हैं कैसे embolization surgery से बहुत केसेस में बेहतर हो सकता है। डे केयर procedure, चार से छः घंटे में आप घर जा सकते हो, कोई एनेस्थीसिया नहीं, सब कुछ लोकल एनेस्थीसिया द्वारा। प्राइवेट पार्ट्स के पास कोई ब्लेड, कोई स्कार नहीं, इसलिए सब कुछ दूर में थाई से किया जा रहा है या नेक से किया जा रहा है। ऑफकोर्स मैं थाई प्रेफर करता हूँ।
सो infection free, कोई लोकल पार्ट्स के पास infection नहीं, bleeding रिस्क नहीं, कोई वैसा कॉम्प्लिकेशन नहीं। जो मेजर कॉम्प्लिकेशन surgery में होता है, जैसे गलती से आर्टरी बांध दी या लिम्फेटिक चैनल्स बंद हो गए वेन्स के साथ, तो इसलिए पेशेंट को बहुत टाइम तक हाइड्रोसील रहा, ये सब का रिस्क ना के बराबर, क्योंकि हम वेन के अंदर से जा रहे हैं, विनोग्राफी करके अंदर से कॉइल और ग्लू डाल रहे हैं, तो इसलिए again this risk is negligible, क्योंकि ना लिम्फेटिक बांधने का कोई रिस्क, ना आर्टरी बांध के टेस्टिस डिस्ट्रॉय करने का कोई रिस्क। सो बहुत सारे एडवांटेजेस हैं। Of course early resumption of activity, early resumption of sexual intercourse, आप अपने सेक्सुअल लाइफ को जल्दी रिज्यूम कर सकते हो, आप अपने जॉब को जल्दी रिज्यूम कर सकते हो। सो अनगिनत एडवांटेजेस हैं, स्कार नहीं है, बहुत सारे एडवांटेजेस हैं, मतलब लिस्ट एंडलेस होगा, वीडियो बहुत लंबा खींचेगा। पॉइंट ये है कि अगर वेरिकोसील एम्बोलाइजेशन है तो अपने यूरोलॉजिस्ट के अलावा अपने इंटरवेंशन रेडियोलॉजिस्ट से मिलिए, समझिए कि ये ट्रीटमेंट क्या है, कैसे किया जा सकता है, और अगर आपको लगता है आप इससे बेनिफिट कर सकते हो तो डेफिनेटली इसका फ़ायदा उठाइए। ज़्यादा से ज़्यादा फेल हो तो surgery तो है ही, बाद में करा लीजिएगा। सो आई होप ये आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर करो जिन्हें वेरिकोसील की शिकायत है। आप किसी फ्रेंड, किसी फैमिली मेम्बर को जानते हो जिसे है, या स्क्रोटल पेन है, वो जानता नहीं है, समझ नहीं पा रहा है क्यों है, बैग ऑफ वर्म्स जैसा फीलिंग है, हो सकता है वेरिकोसील है और ये वीडियो बहुत हेल्प करे। ऑफकोर्स एंड स्क्रीन्स पे जाके बहुत सारे वीडियो शेयर कर रहा हूँ जिसमें हमने ये सारी बातें की थी जो हमने आपसे बताई, एंड, uh, ये सारे प्लेलिस्ट देख के वेरिकोसील के बारे में आई होप बहुत सारे यंगस्टर्स इसका बेनिफिट उठाएं। सुरक्षित रहिए, सशक्त रहिए।